हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आपके साथ एक हेल्दी एंड यूनिक ब्रेकफास्ट की रेसिपी शेयर करूंगी। इसको आप इवनिंग स्नैक की तरह भी ले सकते हैं। एंड सबसे अच्छी बात इस रेसिपी की ये है, ये हेल्दी होने के साथ साथ बहुत टेस्टी भी है एंड ईजिली आप इसको बहुत जल्दी प्रिपेयर कर सकते हैं, वो भी बहुत लेस इंग्रेडिएंट्स में। सो बिना किसी देरी के देखते हैं रेसिपी को। हाँ, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए, जिससे मैं जो भी नया वीडियो अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। रेसिपी के लिए मैंने ये काले चने लिए हैं, इनको 5 to 6 hours के लिए सोक करके रख दिया था। इनको अच्छे से वॉश कर लेंगे। मैंने देखिए इनको अच्छे से वॉश कर लिया है एंड बॉयल होने के लिए इस तरीके से कुकर में ट्रांसफ़र कर लेंगे। मैंने इनको ट्रांसफ़र कर लिया है। ये 1 ग्लास वाटर ऐड करेंगे, थोड़ा सा सॉल्ट, और इस तरीके से क्लोज़ करके इसको बॉयल होने के लिए रख देंगे। इसको 5 to 6 सीटी आने तक बॉयल करेंगे। इसके बाद इसकी जो गैस है खुद से निकलने के बाद किसी बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे चनों को। ये देखिए चने बॉयल हो चुके हैं। ये मैंने बर्तन में कर लिया है इनको और इस तरीके से इनको मैश करना है। आप चाहें तो इसको हैंड से भी मैश कर सकते हैं इस तरीके से, और डो की फॉर्म में लाना है। इसमें ये थोड़े से ये बॉयल पटेटो हैं, इनको ऐड करेंगे। Chopped onion, green chilli, ginger garlic paste, थोड़ा सा ये राइस फ्लोर है, थोड़ा सा बेसन ऐड करेंगे। ये 1 teaspoon black pepper, chaat masala 1 teaspoon, 1 teaspoon ये क्यूमिन पाउडर है, 1 टीस्पून ये गरम मसाला, थोड़ा सा सॉल्ट, ये अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिए। थोड़ा सा ये चॉप्ड कोरिएंडर लीव्स हैं और अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारे इंग्रेडिएंट्स को। इस तरीके से मैंने मिक्स कर लिया है और इसको डो की फॉर्म में लाना है। देखिए इस तरीके से मिक्सचर रेडी हो चुका है। इसको साइड में रख देंगे। इसके बाद में ये मैंने ग्रेटेड पनीर लिया है थोड़ा सा स्टफिंग के लिए। इसमें थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करेंगे और इस अच्छे से मिक्स कर लेंगे तरीके से। इसके बाद जो मिक्सचर तैयार किया था उसमें से थोड़ा सा लेके इस तरीके से इसको फैला लेंगे। इस तरीके से रोल करना है और जो स्टफिंग थी पनीर की वो फिल कर देंगे और इस तरीके से क्लोज़ करना है इसको। इस तरीके से क्लोज़ कर लेंगे।
इसी तरीके से क्लोज़ करना है। ये देखिए मैंने क्लोज़ कर लिया इसको। इस तरीके से शेप आप अपने अकॉर्डिंग दे सकते हैं, जैसे भी रखना चाहें। ये देखिए मैंने इसको कटलेट की शेप में कर लिया है इस तरीके से। और फ्राई होने के लिए थोड़ा सा ये पहले ऑयल स्प्रेड करेंगे तवे पे एंड जो भी कटलेट तैयार किए थे इस तरीके से सेट कर देंगे फ्राई होने के लिए। इस तरीके से ये देखिए कलर चेंज होने लगा है। अभी इनको इस तरीके से पलट लेंगे। एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई करके देखिए, बहुत अच्छा बनता है एंड हेल्दी भी बहुत है। बहुत लेस ऑयल में तैयार हो जाता है। इस तरीके से देखिए, इस तरीके से पलट पलट के सेंक लेंगे इसको। ये देखिए क्रंची, ऊपर से बहुत क्रंची होता है, नीचे सॉफ्ट होता है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसी तरीके से सारे जो कटलेट हैं उनको सेंक लेंगे। ये सिक चुके हैं एंड लीजिए आपके कटलेट बनके तैयार हैं। बहुत ही हेल्दी एंड बहुत जल्दी बन जाते हैं। कोई भी आ जाए जल्दी से उसको बना के सर्व कर सकते हैं। एंड देखिए आप कितना अच्छा कटलेट बना है। ये ऊपर से क्रंची है और नीचे से सॉफ्ट है। जो टेस्ट इसका बहुत ही ऑसम आएगा। अगर आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई करके देखिए, जो भी आपका एक्सपीरियंस हो आके कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिए।